हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Kajal Sharma classes YouTube channel में। आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है NCF 2005 अधिगम हेतु आंकलन का निरीक्षण। हम सेम टॉपिक को इंग्लिश में डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि इंग्लिश मीडियम में हम इसी टॉपिक पर एक वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम हिंदी में नोट्स की हेल्प से डिस्कस करने वाले हैं। तो इंट्रोडक्शन के साथ स्टार्ट करते हैं। इंग्लिश में इसको बोला जाता है NCF vision for assessment for learning, कि एनसीएफ का विजन क्या है अगर हम Assessment For Learning के पर्पज से देखें तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है सेम ही वीडियो का जो कि इंग्लिश में है, आप चाहो तो उस वीडियो की भी हेल्प ले सकते हो, जिसे बाइलिंगुअल होने से आपको हेल्प मिल जाएगी। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा NCF 2005 NCERT द्वारा प्रस्तावित एक दृश्य परिवर्तन है, यानी कि एनसीईआरटी द्वारा एक कमेटी बनाई गई, उसमें चेंज किया गया जो व्यक्तिगत प्रणाली की बदलाव का समर्थन करता है। प्रत्येक बालक को समान शिक्षा पर बल दिया गया, यानी जो NCF 2005 था उसने फर्स्ट टाइम इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया कि हर एक बच्चे की इक्वल जो है एजुकेशन होगी। यह शिक्षा प्रणाली पाठ्य पुस्तक केंद्रित तथा बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली पर आधारित है, यानी कि जो ये एजुकेशन सिस्टम था जो NCF 2005 में लाया गया, वहाँ पर बोला गया कि जो एजुकेशन सिस्टम है वो चाइल्ड सेंटर्ड होगा। एजुकेशन जो थी वो एक तरह से जो टेक्स्ट बुक सेंटर्ड है, यानी पाठ्य पुस्तक केंद्रित तो पहले से ही थी, लेकिन यहाँ पर पहली बार बात की गई कि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन भी होगी। अच्छे से फोकस किया गया इस बात पर। और यह रूपरेखा बिना बोझ के सीखने की अवधारणा पर आधारित है, यानी कि एजुकेशन विदाउट बर्डन, यानी बच्चा सीखेगा लेकिन एक्टिविटी की हेल्प से सीखेगा, खेल खेल में सीखेगा, उस पर कोई बोझ नहीं होगा या फिर कोई बर्डन नहीं होगा। पाठ्यक्रम का नया दृष्टिकोण एनसीएफ में वर्णित है। यह दृष्टिकोण मूल्यांकन, परावर्तन एवं चिंतन पर गहरा प्रभाव डालता है। अधिगम प्रत्येक बालक के ज्ञान आधारित महत्वपूर्ण भागों का पुनः सृजन है। इसका अर्थ है कि बालक ज्ञान सृजन की प्रक्रिया तथा इसको अर्थपूर्ण बनाने हेतु भागीदार बनकर सीखते हैं। देखिए, इसका मतलब ये है कि जो बच्चा होता है, पियाजे की थ्योरी सबने पढ़ी है, तो पियाजे क्या कहते हैं कि जो बच्चा है वो खुद से जो है ज्ञान कंस्ट्रक्ट करता है, ज्ञान की रचना खुद से करता है। तो एनसीएफ भी सेम बात कहता है कि जो बच्चे होते हैं वो सृजन करते हैं ज्ञान का, यानी खुद से निर्माण करते हैं और इसको अर्थपूर्ण बनाने हेतु खुद से पार्टिसिपेट करके या भागीदार बनकर सीखते हैं। तो ये सारी बात कहता है एनसीएफ।
नेक्स्ट है क्लासरूम बेस्ड असेसमेंट, यानी जब आप स्टूडेंट्स का क्लासरूम में असेसमेंट करते हो, उनका इवैल्यूएशन करते हो, तो कौन कौन सी बेसिक अजम्पशंस या धारणाएँ होती हैं या कौन कौन से प्रिंसिपल्स हैं जिनको आप ध्यान में रखोगे, जो कि according to NCF rules follow करने होते हैं। सो फर्स्ट है व्यापक पाठ्यक्रम यानी ब्रॉड curriculum, यानी जो आपका curriculum होगा वो ब्रॉड होगा, सिर्फ उसमें एजुकेशन से रिलेटेड ही पॉइंट ना हो, इवन उसमें जो एक्टिविटी होती है तो सारी जो प्रोसेस होती है वो उस कॉन्सेप्ट में और curriculum में इंक्लूड हो। जैसे पाठ्यक्रम प्रासंगिक हो तथा यह केवल पाठ्यक्रम पठन तक सीमित ना हो, यानी सिर्फ पढ़ने लिखने तक ही सीमित ना हो, बल्कि अधिगम के स्थानांतरण लाभ के साथ साथ छात्रों के विचार, कौशल, शैक्षिक व प्रायोगिक कार्यों पर महत्व पर बल देने वाला होना चाहिए। यानी बच्चे सिर्फ पढ़ने वाली एजुकेशन ना लें, लिखने पढ़ने वाली, इवन ऐसी एजुकेशन ले जिससे जो उनके विचार हैं, जो उनके कौशल है या फिर जो प्रायोगिक कार्य है उन पर भी बल दिया जा सके। फिर सेकंड जो अजम्पशन आती है, सेकंड जो सिद्धांत है वो है शैक्षिक व्यवस्था में संशोधन, मॉडिफाइज एजुकेशन सिस्टम। जो अपना एजुकेशन सिस्टम है उसमें चेंज लाया जाए। एक समस्या के समाधान तथा उसके कार्य को स्वीकार कर उत्तर को संभव बनाना आंकलन प्रक्रिया जो। नेक्स्ट अजम्पशन है समूह अनुभव, ग्रुप एक्सपीरियंस। इसमें बहुत से काम ऐसे होते हैं जिसमें छात्र अनुभव करता है या भाग लेता है। समूह कार्य का आकलन तथा समूह में प्रत्येक छात्र का योगदान आकलन कार्य का महत्वपूर्ण उदाहरण है, या फिर आप कह सकते हैं एक अच्छा एग्जाम्पल है। यानी जब बच्चे ग्रुप में काम करेंगे, एक दूसरे की प्रॉब्लम को समझेंगे, लीडरशिप क्वालिटी आएगी, तो इसीलिए हम बच्चे का असेसमेंट ग्रुप में भी कर सकते हैं। ये भी एक अच्छा कदम है बच्चे के लिए असेसमेंट करने के लिए। फिर आता है छात्राभिव्यक्ति को आदर, रिस्पेक्ट टू एक्सप्रेस स्टूडेंट, यानी आप बच्चों को अपॉर्चुनिटी दीजिए, उनको अवसर प्रदान कीजिए कि बच्चे अपने आप को एक्सप्रेस कर पाए, उनकी कुछ प्रॉब्लम हो या फिर वो किसी क्वेश्चन पर अपना विचार रखते हैं तो आप उनकी जो एक तरह से एक्सप्रेशन होता है, उनकी जो अभिव्यक्ति है, उनको रिस्पेक्ट कीजिए, उनको आदर कीजिए। छात्रों को ऐसा स्थान प्रदान करना जहां वे अपनी अभिव्यक्ति वर्णन के तरीकों का चयन कर सके। प्रत्येक बालक की बालक की जो भावनाएं हैं उनका आदर व सम्मान किया जाए। छात्रों की अनुक्रिया परिवर्तन को समझने एवं उनकी प्रशंसा करें और शिक्षक को एक ग्रहणशील दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। यानी एक शिक्षक जो ग्रहणशील होगा, यानी बच्चों की बातों को ग्रहण कर पाएंगे, तो ये बच्चों के लिए भी इजी रहेगा और बच्चे कंफर्टेबल होंगे, यानी उनको अवसर मिलेगा तो वो अपनी बात अच्छे से रख पाएंगे।
नेक्स्ट अजम्पशन आती है छात्र अधिगम प्रक्रियात्मक ज्ञान, knowledge about the process of student learning. यानी जो प्रोसेस होता है बच्चे की learning का, उस पर भी हमें फोकस करना चाहिए। जैसे बच्चे समस्या समाधान तक कैसे पहुंचते हैं, यह जानना भी महत्वपूर्ण है, ना कि केवल अंतिम परिणाम या निष्कर्ष देखना। यानी हमें सिर्फ बच्चों को एक तरह से रटानी नहीं है चीज़ें, उनको सिखाना है, उनको समस्या समाधान कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हमें बच्चों को सिखानी है। अधिकतर परीक्षण इस प्रकार की जानकारी प्रदान नहीं करते, यानी जो हम बच्चे का असेसमेंट करते हैं उससे हमें ये सारी बातें नहीं पता लगते, पता लग पाती। इसीलिए असेसमेंट करना बच्चों का एक अच्छा वे हो सकता है, एक अच्छा माध्यम हो सकता है, जहाँ पर हम बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट नोटिस कर पाते हैं। फिर आता है वास्तविक पृष्ठभूमि पर आंकलन, assessment on the real ground. यह न केवल छात्र को विद्यालय कक्षा कक्ष तक सीमित रखा जाता है, बल्कि वास्तविक संसार से भी परिचित कराया जाता है। यानी बच्चों को आप सिर्फ क्लासरूम तक ही सीमित मत कीजिए, क्लासरूम ही बच्चों को एक तरह से पेन पेपर वाला सिस्टम नहीं करना हमें। हमें क्या करना है, बच्चों को रियल लाइफ से कनेक्ट करके उनका सोल्यूशन देना है जो प्रॉब्लम्स होती हैं। नेक्स्ट आता है एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ स्टूडेंट, यानी कि छात्र सहभागिता। यानी बच्चों का पार्टिसिपेशन जितना एक्टिव होगा सीखने में, learning करने में, उतना ही अच्छा हम बच्चों को सिखा पाएंगे और इसी तरह से जो बच्चे हैं वह स्कूल के बाहर की भी knowledge गेन कर पाएंगे या फिर प्राप्त कर पाएंगे। तो ये थे कुछ असेसमेंट के बेसिक अजम्पशन जो हम एज अ टीचर स्टूडेंट्स के साथ क्लासरूम में यूज़ करते हैं बच्चे का असेसमेंट करते टाइम। नेक्स्ट है needs of and priority aspect for desired changes in assessment. यानी जब हम असेसमेंट करते हैं तो उसमें कौन-कौन से चेंजेस हमें करने हैं according to NCF। First point है विद्यालय आधारित आंतरिक आंकलन में वृद्धि करना, यानी जो स्टूडेंट है उनकी इंटरनल स्कूल बेस्ड असेसमेंट में आप इंक्रीमेंट करोगे, जिससे क्या बेनिफिट होगा, छात्रों में तनाव कम होगा या फिर हमें छात्रों में तनाव को कम करना चाहिए। मूल्यांकन को व्यापक व नियमित बनाइए, यानी जब आप स्टूडेंट्स का इवैल्यूएशन करते हैं उनके सारे एस्पेक्ट का इवैल्यूएशन कीजिए, प्लस रेगुलर इवैल्यूएशन कीजिए आप स्टूडेंट्स का। फिर आता है शिक्षकों को सृजनात्मक शिक्षण अध्ययन के अवसर देना, यानी जो टीचर हैं उनको भी आप अच्छी teaching के अवसर प्रदान कीजिए, उनको आप ट्रेनिंग दीजिए। तो इस तरह से जो है हम आंकलन में वृद्धि कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट आता है शिक्षार्थी विविधता को सम्मान प्रदान कर समावेशन को सुगम बनाना, यानी जो स्टूडेंट्स हैं उनमें काफ़ी सारी आप देखते हो डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, उसको आप रिस्पेक्ट कीजिए ताकि बच्चे एडजस्ट कर पाए। यानी मान लीजिए क्लासरूम में फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं, किसी बच्चे का माइंड लेवल कैसा है, किसी का कैसा है, तो आप सभी बच्चों की फीलिंग्स को रिस्पेक्ट कीजिए। थर्ड पॉइंट है व्यवस्थित तत्परता और अनुक्रिया की सुगमता, यानी कि facilitating systematic readiness and response. यानी जब आप स्टूडेंट्स को टीच करते हो तो उनको इस तरह से आप तैयार कीजिए कि बच्चे सीखने के लिए रेडी हो और रिस्पॉन्स करें, यानी शिक्षा शास्त्रीय अभ्यास के प्रयोग में भी वृद्धि हो और उसको सुनिश्चित करने हेतु सतत आकलन में बढ़ोतरी करना आवश्यक है, ताकि एकल मॉडल द्वारा समग्र और छात्र केंद्रित दृष्टिकोण की ओर स्थानांतरित करना संभव हो पाए। यानी कि अगर बच्चे रेडी होंगे, अगर टीचर का रिस्पॉन्स करेंगे तो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन को प्रमोट किया जा सकेगा। फिर जो नेक्स्ट डिज़ायर्ड चेंजेस है वो है परीक्षण संबंधी तनाव को कम करना। जो एनसीएफ है उसका एक प्रमुख विषय यही है कि जो स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन लिया जाता है, परीक्षण किया जाता है, या फिर वो एनुअल एग्ज़ाम हो या फिर जो आपके टर्मिनल एग्ज़ाम होते हो, उसको कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि ऐसा अगर बीच बीच में हम स्टूडेंट का इवैल्यूएशन करते रहेंगे तो उन पे प्रेशर कम होगा। अगर आप एक ही दम से स्टूडेंट्स का इवैल्यूएशन करते हो तो उन पे ज़्यादा प्रेशर होगा। और एनसीएफ का मेन एजेंडा ही था कि स्टडी विदाउट बर्डन या फिर एग्जामिनेशन विदाउट बर्डन, यानी स्टूडेंट के ऊपर से एक तनाव को कम करना, एक प्रेशर को कम करना। NCF, NCF की हमें आवश्यकता क्यों है? फर्स्ट पॉइंट है इक्कीसवीं सदी की मांग। जो ट्वेंटी वन सेंचुरी है उसकी नीड है एनसीएफ, क्योंकि एनसीएफ में अकॉर्डिंग टू न्यू ट्रेंड्स या फिर जो न्यू एजुकेशन सिस्टम है, एनसीएफ उन सभी मांगों को पूरा करता है। तो इक्कीसवीं सदी की मांग है कि एजुकेशन के लिए एक अलग से कमेटी बने, एक ग्रुप बने जो कि एजुकेशन की सारे नीड को फुलफिल कर पाए। फिर आता है भारतीय समाज में विविधता, कि जो अपना इंडियन कल्चर है उसमें इतनी सारी डाइवर्सिटीज़ है, उसकी नीड को ध्यान में रख के भी एनसीएफ का होना इम्पॉर्टेंट है। परिवर्तन के लिए आवश्यक, इम्पॉर्टेंट फॉर चेंज, एक चेंज लाने के लिए भी एनसीएफ की आवश्यकता है, क्योंकि जो एनसीएफ है टाइम टू टाइम जो एजुकेशन सिस्टम में चेंज आता है या फिर एक तरह से एनवायरनमेंट में चेंज आता है, सिस्टम में चेंज आता है, उसके अकॉर्डिंग एनसीएफ में भी चेंज आता है कि बच्चों के लिए कौन से न्यू रूल्स लेकर आए, कौन सा सिस्टम लेकर आया जाए। फिर आता है संवैधानिक बाह्यता, जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक तरह से चेंजेस है वो भी मैटर करते हैं। एंड लास्ट है एनसीईआरटी का आवधिक व्यवधान, यानी पीरियोडिक एक्सरसाइज ऑफ एनसीईआरटी, कि एनसीईआरटी के थ्रू भी टाइम टाइम पर जैसे हम देखते हैं, अगर हम एग्जांपल ले करंट का, तो अभी एनसीईआरटी में हाल ही में कुछ चेंजेस आए हैं बुक्स में, कुछ चैप्टर्स ऐड किए गए हैं, कुछ चैप्टर्स वहाँ से आउट किए गए हैं। तो एनसीईआरटी का भी टाइम टू टाइम अपडेटेड रहना भी ज़रूरी है और एनसीईआरटी के थ्रू ही एनसीएफ जो है वो कंडक्ट कराया जाता है। तो ये थी नीड ऑफ एनसीएफ। यहाँ पर हमने डिस्कस किया vision of NCF according to assessment for learning. तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।